नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका आपके पसंदीदा चानल तेली टशन पर आज हम बात करेंगे सीरिल कुमकुम भागय के धमाकेदार एपिसोड के बारे में तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं कुमकुम भागय के हाली के एपिसोड में एक जबरदस ट्विस्ट देखने को मिला ये एपिसोड एक जबरदस ड्रामा और इमोशन से भरपूर था आएए जाते हैं कि इस एपिसोड में ऐसा क्या हुआ जो सब की निगाहें तिकी रह गए इस बार का एपिसोड हमें एक बड़े इवेंट में ले जाता है जहां साहिल और नेहा की शादी की बात चल रहे है जैसे ही ये इवेंट शुरू होता है हमें दिखाया जाता है कि साहिल बहुत ही गुसे में है उसके चेरे पर गुसे साफ साफ दिखा जा सकता है जैसे ही साहिल ने नेहा को देखा उसका गुस्सा और भी ज्यादा भड़ गया वो नेहा के पास जाकर उसका हाथ पकड़ता है और कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये सब करने की अगर तुम्हें शादी करनी ही थी तो तुमने मुझे धोका क्यों ही दिया नेहा ये सुनने के बाद असमंजस में पढ़ जाती है उससे समझ नहीं आता है कि इस सिती का सामना कैसे करे वो कहती है कि वो इस समय बात नहीं करना चाती है और कहती है कि साहिल यहां से चला जाए लेकिन साहिल के गुस्से के सामने उसकी एक भी नहीं चलती है गुस्से में साहिल इतना बढ़ जाता है कि वो नेहा पर हाथ उठाने ही वाला होता है ये सब देखकर मोनिशा बीच में आ जाती है और स्थिती को सम्हालने के कोशिश करती है मोनिशा ने पहले भी नेहा को कई बार बचाया है लेकिन इस बास्तिती और भी ज्यादा गंबीर हो जाती है अब इस ड्रामे का एक नया मोड आ जाता है जब आरवी और नेहा की एंगेजमेंट हो रही होती है इंगेजमेंट के दौरान आरवी नेहा को रिंग पहनाएगा लेकिन जैसे ही नेहा ने तृत सीरम पी लिया वो बिगोश हो जाती है इसके बाद परिवार के लोग उसे कमरे में ले जाते हैं और वहां से पूश्टाच शुरू होती है पूरवी को लगता है कि उसे सच सामने ही लाना होगा लेकिन वो भी पूरी तरह से बेबस महसूस करती है क्योंकि कोई भी रिकॉर्ड नहीं बन पाता है पूरवी को समझ में आता है कि नेहा के साथ कोई ना कोई मिलकर सब खेल खेल रहा है वो साहिल से मदद मागने जाती है और उसे बताती है कि कैसे ने है और जसी के बीच कुछ गड़बर है इस एपिसोड का अंत एक बड़ी सस्पेंस के साथ होता है क्या पूर्वी सच में ने है और जसी के गंदे खेल को जागर कर पाएगी और क्या साहिल की मदद से शादी को रुपा जा सकेगा दोस्तो यह एपिसोड बेहती इंट्रेस्टिंग होने वाला है और इसके आगे के ट्विस्ट और जानने के लिए हमारी चानल टेलेटरशन के साथ जुड़े रहे है अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारी चानल टेलेटरशन को सब्सक्राइब करना ना भूले